हाई फ्रेंड्स मैं मीना पांडे वेल्कम बैक टू माई चैनल सर्विद्य आज हम चीज बस्त पीजा बनाने जा रहे हैं अगर आपको मेरी रेस्टी पसंद आती है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करिएगा आज मैं चीज बस्त पीजा बनाने जा रहे हैं तो उसके लिए हमने जो है आधा कप मैदा ले लिया है चान के आधा कपी अमने गेहों काटा ले लिया है दोनों हम मिला के बनाएंगे हाफ टीस्पून हमने बेकिंग पाउडर लिया है और वन फोर्थ टीस्पून हमने बेकिंग सोटा ले लिया है वन फोर्थ टीस्पून हमने काली मिर्श पाउडर ले लिया है हाफ टीस्पून हमने चीनी ले लिया है चीनी डालने से आटे को जो है राइस होने में मदद मि हमें यह mix hub है और गिनो होए mix hub हो थोड़ा से हम अपने हिसाब से इसको मिला लेंगे तेस के काउडिंग हम नमक डाल देंगे वन टेबल स्पून हम इसमें ऑईल डालेंगे तो यह हम इसको अच्छे तरीके से मिला लीए है थोड़ी खटी दही है इसको भी सी में डालके हम मिला लेंगे सॉफ्ट सटो चाहिए हमें वैसे दही से हमारा काम हो जाएगा फिर भी थोड़ा बहुत एकार टेबल स्पून हमें पानी की जरूत पड़ेगी तो इसको लगाव के लिए आटा बना लेते हैं यह देखिए तो हमारा आटा बनके तयार हो गया तो इसको हम ऐसे 10 मिनट के सब्सक्राइब करें दो तीम पूंग इसको इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे आटा मैरा तयार हो गया है इस आटे को हम बराबर के तीन टुकडों में ऐसे कर देते हैं तो यह जो एक टुकड़ा हुआ इसका हम रोटी बनाके तवे पर सेख लेंगे तो यह देखिए चकले क हम थोड़ा सा मैदा डश्ट करके बेल के रोटी बनाके तवेप बाली सेख लेते हैं जितना बड़ा हमें पीजा बनाना है उतनी बड़ी हमें ये पहले वाली रोटी बनाके थोड़ा सा हलका सा सेखेंगे हम भी गयस जला के तवा रख दिया है तवा हमारा हलका सा गरम हो गय कि दिखिए say a okay color SK B कि इसका बदल रहा है तो इसको हम इस स्वेलेते से व्यूनर देंगे दूसरी तरब हम भी पीज़ें की आप बस बहुत हलका सा सिखना है बस ज्यादा नहीं सिखना है आज अपने इस तवेल में बनाएंगे पीजा तो यह देखिए हमने बटर डर के ग्रीज कर लिया है अब हम अपना पीजा का दूसरा बेस बना लेते हैं थोड़ा सा चकले पर हम यह मैदा डस्ट करेंगे यह आटा ज ठोड़े हैं उसके बाद हमें भेल आज से जम्यात बेल के चार बराबर कर लेंगे यह जितना बड़ा हमने पहलें वाला पीजा का बैस बनाया है जो सेका है उससे यह थोड़ा सा बढ़ा रहेगा एपीजा बेस को इसी में डाल देती है, पीजा नहीं लेलिया हैं घर में जौरी तार 2 है जोड़के छोड़के इसको इस तरी के से कहले हैं आप रेट कि रखेंगे कि रोटी बना ली थी इसको हम सी पैसे रह देंगे इस तरीके से और जो ये साइट साइट से आटा हमारा बचा है धिख रहा है यहां इसको हम थोड़ा गीला करेंगे पानी लगा के चाहिए हाथ से आप कर सकते हो ब्रश है तो ब्रश है कर सकते हैं इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो इस तरीके से पानी लगा रहेगा तो अच् पीजली सक्के हमें होता ही है इससे और इस तरह के से इसे। बॉल कर देंगे इससे का होग, जम्मौहाँ पखेगा तो पीजट हमारा फूल एगा नहीं, बनाएंगे तो पीजट हमारा फूल जाएगा और चीज हमने डाल रखा वह दग निकल कर बाहर आजाएर दो पर बेस में होल कर दिया है और जो हमने यह इसको हमने इंग फोल्ड किया है इसके वह ऐस तरहें हम हम इस तरह के से यह से होल कर दिजिए चाह से तो यह ऐसे पख जाएगा और यह खुलेगा नहीं यह हमारा हो गया अब हम इसके उपर बाकी के चिज़े डाल देते हैं और यह जो हमने फॉक से यह होल पड़ाया है तो देखिए मार्केट का पीजा बेस जो मिलता है इसी तरीके से मिलता है यह जो पीजा सॉस है इसको फैला देते हैं कि अब अच्छे तरीके से जितना हमें फैलाना आया इपने आण थिए सब्जी काट लिए हैं जैसे इनने दो टेबलश्पून के करीब यह कॉन उबाल लिया है और यह गोल गोल हमने टमाटर काट लिया है और इसी तरीके से गोल आई में ही हमने यह जिम्ला मिर्च काटी ह और यह कुछ प्यास हैं उसको भी हमने एरिंग साइज में ऐसे काट लिये हैं गुल गुल काटके उसके एक पतिया निकाल दी है तो यह सब हम इसी के उपर रखेंगे ला मिर्च ऐसे रख देते हैं कि हम कौन भी रख देते हैं वहना निकाट लिया है कि इसी के उ eller सब पर हमकाला जिन सागे आपने हिसाब से क्योंकि अधि चली Euch डाल देते हैं और वहारे पास यह जो मिक्स हब है तो इसको भी हम डाल देते हैं यह भी अपने अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हो इसी महमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे अगे दो तरह के चीज लिए है यह कुछ है मोजरेला चीज को हम भिस लिया है और थोड़े से यह चीज था तो हमने इस तरीके से चूटे-च्टे में काट लिया है इसको भी हमेसी रख देते हैं सब्सक्राइब वुम्हें वन टेबल स्पून बटर ले लिया है बटर ले लो ओयल ले लो कुछ भी तो यह जो यह आठा जहां पैन में है तो यहाँ पर साइड साइड में हम ऐसे घी लगा देंगे इससे क्रिस्पी भी होता है और पैन में लगके हमारा पीजा जलेगा नहीं इस तरीके से हम या भी लबा देते हैं गयस जलाके हमने तवा रख दिया है गरम हो गया है अब इसी पर हम अपना यह तवा जो दूसरा तवा पर बना रहे हैं इसको इसी तरीके से रख देंगे कि असंदे का दर्खिए डखके द सकते कि पंद्रा मिनिटर्ट एक लिए मीडियर्टे भैस पर छोड़ा की निजैनकर में कि द्रखंडी बीध् sophisticated वं हुमारे पीजा पर वैं कुंगरी खैस बास प्लेड़ी है 85 00 was2 अब है इसी पे हम मुझा दो मिनट के लिए ऐसे तवा छोड़ देते हैं तो पीजा मारा हो गया है अपने इस प्लेट में निकाल लोते हैं कि देखिए बहुत क्रिस्पी हुआ है मितलब इस यह उठ जा रहा है इस प्रचुला से ही यह दीदे необходимо ко बीजा अवा से peng accepts. दो मिनुट इसको काट के हम स Конечно है फिर इसको काट के हम सेर्फ कर सकते हैं पीजा हमारा हमारा ठंडा हो गया है उसको काट लेते है यह को हमारे पास इसमें कर देदे हैं यह नहीं तो नाइभ से काट सकते हैं तो हमारा पिज़ा बनके तयार हो गया है आप लोग भी अपने घरों में बनाईए और बताईएगा कमेंट बॉक्स में ही कैसा बना है लास्ट तक मेरे वीडियो देखने के लिए था इंक्यों